हेलो बच्चों, पिछले पार्ट में आपने पढ़ा था दुष्यंत मारीच ऋषि के आश्रम में आते हैं तो उनकी भुजा फड़कने लगती है। तो अपनी भुजा से कहते हैं कि तुम क्यों व्यर्थ में फड़क रही हो। इतने में वो क्या देखते हैं, वहां एक बालक है जो कि शेर के बच्चे को खींच रहा है अपने साथ खेलने के लिए। ये चित्र देख रहे हो बेटा आप? इस चित्र में देखो, एक बच्चा है जो शेर के बच्चों को अपने साथ खेलने के लिए खींच रहा है और ये दो तपस्विनी है जो उन्हें रोक रही है और राजा पेड़ के पीछे छुपकर उन्हें देख रही है। तो आज हम इसके आगे पढ़ेंगे। बालः जृंभस्व सिंह दंतः ते गणयिष्ये, संधि है यहाँ पर, दंतः जमा ते, आधे स को विसर्ग। बच्चा कहता है जृंभस्व सिंह, अरे शेर जमाई लो, दंतः दांत, ते तुम्हारे, गणिष्ये गिनूंगा, तुम्हारे दांत गिनूंगा। प्रथमा पहली तपस्विनी, अविनीत अरे नटखट, अरे अविनम्र, किम नो, संधि है यहाँ पर बच्चे, न अपत्य निर्विशेषाणि शत्वानि विप्रकरोषि हंत वर्धते ते सरंभा स्थाने खलु ऋषिजने सर्वदमन इति कृतनामधेयः असि। यहाँ भी संधि है, ओ को विसर्ग और अ को अवग्रह को अ, न जमा अपत्य निर्विशेषाणि और कृत नाम देय जमा असि, ओ को विसर्ग और अवग्रह को अ। ये, ये वाली संधि पेपर में अक्सर पूछी जाती है। अविनीत अरे नटखट, अरे अविनम्र, किम न अपत्य निर्विशेषाणि शत्वानि विप्रकरोषि, हमारे पुत्र के समान पाले गए प्राणियों को क्यों तंग करते हो? अरे नटखट, तुम हमारे पुत्र के समान पाले गए प्राणियों को क्यों तंग करते हो? हंत वर्धते ते सरंभा, तुम्हारा हठ बढ़ता ही जा रहा है, तुम्हारी अशिष्टता, तुम्हारा हठ बढ़ता ही जा रहा है। स्थाने खलु, स्थाने सही, खलु निश्चय ही, ऋषि जने ऋषि जनों ने, ऋषि जनों ने सही ही, सर्वदमन इति, सर्वदमन ऐसा सभी का दमन करने वाला, कृत नाम देय असी, तुम्हारा नाम रखा है। ऋषि जनों ने तुम्हारा नाम सर्वदमन ऐसा सही ठीक ही रखा है। दुष्यंत, अब दुष्यंत कहते हैं किम न खलु बाले अस्मिन, संधि है यहाँ पर बाले जमा अस्मिन, किम न खलु, क्या निश्चय ही इस बालक के प्रति औरस एवं पुत्रे, सगे पुत्र के समान स्नेहति में मन, मेरे मन में स्नेह उत्पन्न हो रहा है। इस बालक के प्रति मेरा मन अपने पुत्र की भांति क्यों स्नेह से भर रहा है? नूनम अनपत्यता, अपने आप को क्या कहकर शांत कर लेती है? निश्चय ही संतानहीनता मुझे माम वत्सलयति, मुझे वात्सल्य भाव से भर रही है। क्योंकि वो संतानहीन है, वो नहीं जानते कि ये मेरा पुत्र है। तो वो कह रहे हैं निश्चय ही संतानहीनता मुझे वात्सल्य भाव से भर रही है। द्वितीया, द्वितीया कौन? द्वितीया तपस्विनी। एषा खलु केसरिणी, केस, केसरी कहते हैं शेर को, और केसरिणी हो गई शेरनी। निश्चय ही यह शेरनी त्वाम लंघयिष्यति, तुम्हें मार देगी। यद्यस, यदि अस्या पुत्रकम न मुंचसी, यदि इसके पुत्र को नहीं छोड़ते हो, यदि जमा अस्या, किसके पुत्र को? इसके पुत्र को। तो ये अस्या पद किसके लिए आए? केसरिणी के लिए। बाल सस्मितम, मुस्कुरा मुस्कुराकर, अरे बहुत शरारती है ये बच्चा, बिल्कुल शरारत से मुस्कुरा रहा है, जैसे किसी का मजाक नहीं उड़ाते वैसे। अहो बलिया, अरे बलवान है, खलु भीतो अस्मि, निश्चय ही मैं डर रहा हूँ। मतलब वो डर नहीं रहा है, लेकिन दिखा, मतलब कह रहा है कि अरे बता दिया तुमने मुझे ये तो, अब तो मैं निश्चय ही उनसे डर रहा हूँ। इति अधरम, संधि है यहाँ पर, इति जमा अधरम, इको य, ऐसा कहकर होठ दिखाता है, चिढ़ा रहा है। मतलब। प्रथमा, पहली तपस्विनी, वत्स पुत्र, एनम बालम मृगेंद्रम मुंच, इस शेर के बच्चे को, मृगेंद्रम मृगों में इंद्र है जो, यानी कि शेर, बाल बच्चा, शेर के बच्चे को मुंच छोड़ दो, इस शेर के बच्चे को छोड़ दो। अपरम ते क्रीडनकम दास्यामि, तुम्हें दूसरा खिलौना दूंगी। अस्मिन् वाक्ये ते पदम कस्मै प्रयुक्तम? बालकाय, वो कह रही तुम्हारे लिए दूसरा खिलौना दूंगी, किसके लिए? बच्चे के लिए। बालः कुत्र, कहाँ है? देहि तत्, तो दे दो। इति हस्तम प्रसारयति, ऐसा कहकर हाथ फैला देता है। अरे वो द्वितीय तपस्विनी कहती है, सुव्रते, अरे वो सुप्रीता, न शक्य एषा वाचा मात्रेण विरमयितुम, न शक्य एष, न नहीं शक्य सकता एषा यह, वाचा मात्रेण वाणी मात्र से विरमयितुम रोका, यह सिर्फ वाणी मात्र से नहीं रोका जा सकता। विरमयितुम में तुम उन प्रत्यय, गच्छ तुम, तुम जाओ, कि यहाँ पर तुम त्वम किसके लिए आए? पहली तपस्वी के लिए। मदीय उठजे, मेरी कुटिया में, मदीय मतलब मेरी, तो ये कौन बोल रहा है? द्वितीय तपस्विनी। तो मदीय किसके लिए आए? द्वितीय तपस्विनी के लिए। उठजे कुटिया में, मृतिका मयूरा तिष्ठति, संधि देख लो, मृतिका मयूरा आदेश को विसर्ग, तिष्ठति, तो मेरी कुटिया में मिट्टी का मोर है, मृतिकाया मयूरा, मिट्टी का मोर है, तम अस्य उपहर, वह इसे दे दो। बालः अनेन एव तावत् क्रीडिष्यामि। संधि देखो, बालः बालः बच्चा कहता है, अनेन तावत् क्रीडिष्यामि, अनेन इसी से ही, तावत तब तक, क्रीडिष्यामि खेलूंगा, इति तापसी विलोक्य हसति, ऐसा कहकर तापसी को देखकर हंसता है। विलोक्य में ल्यप प्रत्यय तापसी भवतु। अच्छा, न माम अयम, संधि है माम जमा अयम, न माम अयम गणयति, यह तो मुझे कुछ नहीं समझता। राजानम अवलोके, राजानम जमा अवलोके, राजा को देखकर, अवलोके में भी ल्यप प्रत्यय। भद्रमुख, हे सज्जन पुरुष, हे भद्रमुख, मोच्य अनेन बाध्यमानम बालमृगेन्द्रम, मोच्य छुड़वा दो, अनेन इससे, बाध्यमानम पीड़ित किए जाते हुए, तंग किए जाते हुए, बालमृगेन्द्रम सिंह शावक को, तो इसके द्वारा, इस बालक के द्वारा तंग किए जाते हुए सिंह शावक को छुड़वा दो। दुष्यंत आकार सदृशम, जैसा इसका आकार है, चेष्टितम एव अस्य, वैसे ही इसकी चेष्टाएं भी, कथ्यति कुछ कहती है। क्या कहती है वो चेष्टाएं, क्या सोच रहे हैं वो कि आकार से बच्चा बहुत सुंदर है, चेष्टाएं क्या है, निडर है, यानी कि वो किसी ऋषि कुमार, ऋषि का पुत्र नहीं होगा, ऐसा वो सोच रहे हैं। आत्मगतम, अपने आप से, अब वो क्या सोच रहे हैं वो हम पढ़ेंगे अभी। अनेन इस बच्चे के द्वारा, कस्यापि किसी भी, कुल अंकुर, कुल के अंकुर के द्वारा, स्पृष्ट से स्पर्श करने से, गात्रेषु अंगों में, सुखम सुख, मम एवं मेरे, मेरे इस प्रकार, यानी कि इस बच्चे के, ये किसी अन्य कुल का अंकुर है और जब ये ये बच्चा मुझे स्पर्श कर रहा है तो मुझे आनंद की अनुभूति हो रही है। काम निवृत्तिम चेतसी, काम किसको, निवृत्तिम आनंद को, चेतसी हृदय में, तस्य उसके, कुर्यात करता होगा, यस्य अयम अंकात, यस्य जिसकी, अयम यह, अंकात गोद से, कृतिनः पुण्यात्मा के, जिस पुण्यात्मा से यह उत्पन्न हुआ है उसके हृदय को यह कितना आनंदित करता होगा। अब इसका अन्वय देखते हैं। कस्यपि अनेन कुलांकुरेण, किसी अन्य कुल में, अनेन कुलांकुरे, किसी अन्य कुल में उत्पन्न इस कुल के अंकुर के स्पृष्ट से मम गात्रेषु, स्पर्श करने से मेरे अंगों में एवं सुखम, इस प्रकार सुख प्राप्त हुआ है, यानी कि मुझे इस प्रकार आनंद की अनुभूति हुई है। यस्य कृतिना अंकात, जिस पुण्यात्मा की गोद में अयम प्ररूढ़ा, यह उत्पन्न हुआ है, तस्य तस्य चेतसी, उसके मन में काम निवृत्तिम कुर्यात, कितना आनंद उत्पन्न करता होगा। अर्थात कहने का भाव ये है कि किसी और के कुल का अंकुर है ये, और जब मैंने इसको स्पर्श किया तो मुझे इससे बहुत अधिक आनंद की अनुभूति हुई, और जिस पुण्यात्मा की गोद में ये उत्पन्न हुआ है, पैदा हुआ है, तो उसको कितना आनंद देता होगा। वैसे भी हर बच्चा अपने माँ बाप को प्यारा होता है, और ये बच्चा तो बहुत शरारती भी है और वीर भी है, तो ये बच्चा मुझे इतना आनंदित कर रहा है तो अपने माता पिता को कितना आनंदित करता होगा। ये इस श्लोक का भाव है। बालम उपलालयन, बालक को पुचकारते हुए, प्रकाशम प्रकट में, दुष्यंत, दुष्यंत बोलते हैं, अथ कह अस्य व्यपदेश, संधि है यहाँ पर, कह जमा अस्य, इसके बाद तुम ये कौन से वंश का है? तापसी पुरुवंश, पुरुवंश का। दुष्यंत, अब दुष्यंत अपने आप से कहते हैं, आत्मगतम अपने आप से, कथम एक अन्वयो मम, यह तो मेरे ही, ये कैसे मेरा ही कुल है। प्रवेश, प्रवेश करके, इसमें भी ल्यप प्रत्यय है। तापसी, अब तापसी बोलती है, वत्स सर्वदमन, पुत्र सर्वदमन, शकुंत लावण्यम प्रेक्षस्व, पक्षी की सुंदरता को देखो। इस शब्द को ध्यान से देखो बच्चों, शकुंत लावण्यम, शकुंत मतलब पक्षी की, लावण्य मतलब सुंदरता। अब शकुंतला उसकी माँ का नाम भी है, तो बच्चा क्या समझता है इससे? पुत्र वा ममाम्बा, कहा है मेरी माता? दुष्यंत आत्मगतम किम वा शकुंतला इति अस्य मातुराख्या, किम वा क्या इसकी शकुंतला इति अस्य, संधि है यहाँ पर, शकुंतला जमा इति जमा अस्य, शकुंतला इसकी मातुराख्या माँ का नाम है, मातु जमा आख्या। बाला रोचते मेषम मयूरा, यह मोर मुझे अच्छा लगता है, इति क्रीडनकम आदत्ते, ऐसा कहकर खिलौना ले लेता है। बच्चे ये इसके शब्दार्थ दिए हुए, लेसन पढ़ने से पहले शब्दार्थ सब बच्चे याद कर लीजिए। अभी तक हमने जितना पढ़ा उसकी व्याकरण भी बहुत बहुत ज़रूरी है बच्चों। तो ये दूसरे पैराग्राफ की व्याकरण है, इस इसको हम यहाँ से याद करेंगे। और ये तीसरे पैराग्राफ की व्याकरण है, इसको हम यहाँ से याद करेंगे। तो अगली वीडियो में हम देखेंगे पठित अवबोधनम। आज के लिए इतना ही।